हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे BPW versus LPW full stats plus info, यानी कि bagmati province women versus Lumbini province womens के बीच जो NEPAL WOMEN'S T20 का मैच नंबर उन्नीस खेला जाना है। ये मैच जो है सत्ताईस दिसंबर को दोपहर के एक बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा सेम वेन्यू में सारे मैचेस हो रहे हैं, कीर्तिपुर में आपको देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पे जो है बॉलिंग को पूरा पूरा एडवांटेज है, एट्टी टू नाइन्टी यहाँ पे स्कोर बन सकता है, क्योंकि दोनों टीमें लगभग एक जैसी टीमें हैं, दोनों में अच्छा आपको मुकाबला देखने को मिलेगा, पर बॉलिंग का यहाँ पे एडवांटेज आपको देखने को मिलेगा। बाकी फोकस आपको प्लेयर स्टेज पे करने हैं और जो भी अपडेट या फाइनल टीम वगैरह रहती है वो आपको टेलीग्राम में मिलती है। अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे हेड टू हेड स्टेट सबसे पहले इन दोनों टीमों के बीच जो आपस में मैच हुए हैं सबसे पहले वो रीड कर लेते हैं। दो मैचेस हुए हैं इन दोनों टीमों के बीच दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में I think, और दोनों टीमें एक एक मैचेस ही जीती है, यानी दोनों इक्वल टीम है, दोनों टीमें एक एक मैचेस जीती है आपस के मुकाबले में। अगर हम बात करें बीपीडब्ल्यू की टीम, जो कि थोड़ा सा एडवांटेज है इनका, थोड़ा सा कि इनकी टीम थोड़ी सी बेटर दिख रही है, तो बीपीडब्ल्यू की टीम से टॉप परफॉर्मर्स के बारे में बात कर ले तो इनके तरफ से सबसे पहले नाम आएगा खुशी डंगल का, जो कि एक मैच में चार ओवर की गेंदबाजी, एक मेडन, सत्रह रन, तीन विकेट। वहीं सेकंड मैच में नौ रन की नौ रन था प्लस दो ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट। इनके सबसे नंबर वन पे रहे थे Khushi Dangal head to head match में। इनके बाद देखिए बिपाशा शाही, चार ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट। लास्ट मैच में, सेकंड मैच में दो ओवर की गेंदबाजी, विकेटलेस। बट मैं बता दूं रिसेंट टाइम में ये पार्ट टाइम बॉलिंग कर रही है, पूरे चार ओवर नहीं डालती है, तो इस कारण से आप इग्नोर करके जा सकते हैं। जो अभी अच्छे फॉर्म में है, जो कि वन डाउन बल्लेबाजी भी कर रही है, जो कि पिछले जब ये खेल रही थी जब पहले तो ये बहुत नीचे बल्लेबाजी करती है, बट अभी ये वन डाउन बल्लेबाजी भी करती है प्लस चार ओवर की गेंदबाजी देती है। तो ये खिलाड़ी इस सीजन बहुत अच्छा की है और अच्छे फॉर्म में भी है। चार ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लेके गई थी हेड टू हेड में मुकाबले में। एक कर्मचर्या दो मैच में आप देखेंगे चार ओवर की गेंदबाजी विकेटलेस, यहाँ पे देखेंगे तीन रन प्लस एक विकेट। तो ये खिलाड़ी भी बहुत अच्छे हैं, नेशनल लेवल पे भी खेलती है I think की। हेलेसा करंग जो कि ओपनिंग आती है, एक मैच में एक रन, दूसरे में अट्ठाईस रन। अस्मिता खारेल जो कि बहुत नीचे आती है, वन डाउन या टू डाउन, पहले ये ओपनिंग करती थी तो बीस रन बनाई थी ओपनिंग आके। कंचन श्रेष्ठा जो कि अभी रिसेंट टाइम में ओपनिंग करते हैं, सात run दस रन प्लस विकेट कीपर भी है। वहीं करिश्मा गुरांग दो मैचेस में बॉलिंग जरूर की थी पर विकेटलेस गई थी। तो इनके तरफ से जो टॉप परफॉर्मर रहे तो खुशी डंगल और बिपाशा शाही, सोनी पाखरीन और एक कर्मचरिया और बैटिंग से हेलिसा गुरांग। बाकी नीचे पे उतना कुछ खास नहीं रहते। वहीं सामने वाली टीम में आप टॉप परफॉर्मर की बात करेंगे तो सुस्मिता भूसाल जो कि रिसेंट टाइम में ओपनिंग बल्लेबाज गेंदबाजी करती है, आपको पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी करते हुए दिख सकती है। तो ये दो मैच में तीन विकेट जरूर लेके गई है, प्लस बारह रन भी है इनके नाम। सरस्वती गट्टी मगर जो कि रिसेंट टाइम में फिफ्टी बना के आ रही है, लास्ट मैच में तीस रन और उनतीस रन का नॉक था। मधु डीसी जो कि पहले मैच में चार रन विकेटलेस, सेकंड मैच में तीन विकेट लेके गई थी, ये खिलाड़ी भी अच्छी है। कृतिका मरासिनी जो कि आपको नेशनल प्लेयर्स है, दो दो मैचेस में दो विकेट है, दोनों मैचेस में पूरे ओवर की है। सरस्वती पुन पहले ये विकेट कीपिंग करती थी, बट मैं आप, आपको बता दूं अभी ये प्रॉपर ऑलराउंडर बन चुकी है, जिनको लेना इंपॉर्टेंट रहेगा। पहले ये गेंदबाजी इस मैच में नहीं की थी, विकेट कीपिंग कर रही थी इस मैच में, तो ये खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये आपको नंबर चार पाँच पे बल्लेबाजी भी देने वाली है, प्लस चार ओवर की गेंदबाजी। लक्ष्मी चौधरी इनके विकेट कीपर, दोनों मैचेस में फ्लॉप गए थे, दो मैचेस में चार रन है। आसमा मगर आठ रन है। कमला जीएम ये आपको अठारहवां बीसवां ओवर ज़्यादा से डालती है, पहले गेंदबाजी आए और कमला जीएम खेले तभी ट्राई करना है क्योंकि ये डेथ में दो ओवर डालने आती है, इनके अलावा गेंदबाजी ज़्यादा करती नहीं। मनीषा राणा अच्छी पिक है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। इस मैच में यहाँ पे हेड टू हेड मुकाबले में विकेटलेस गई है, बट अच्छी पिक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बागमती प्रोविंस की इस लीग में अभी तक क्या की है। चार मैचेस में से दो मैचेस जीत के आ रही है, दो मैचेस हार के आ रही है। इनके तरफ से हिलेशा गुरांग आपके लिए ओपनिंग करते हुए दिख सकती है। उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं बना, अभी तक कुछ खास नहीं की है। आप देखेंगे सोलह और बारह का नॉक है, उसके बाद नौ और एक है, उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है और एवरेज ही खिलाड़ी है। अब ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। कंचन श्रेष्ठा विकेट कीपिंग करेगी प्लस ओपनिंग करेगी, ये खिलाड़ी फिर भी ठीक ठाक है। रिसेंट टाइम में उन्नीस बारह बना के जरूर गई है, स्ट्रगल करती है, बट विकेट कीपिंग का एडवांटेज है स्टंपिंग पलंग प्लस कैचिंग का। सोनी पाखरीन इस मैच के सबसे सी, बेस्ट सीबीसी के ऑप्शन में रहने वाले हैं क्योंकि ये आपको वन डाउन बल्लेबाजी प्लस चार ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। लास्ट के दो मैचेस में पूरे पूरे ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, एक विकेट भी लिया है, तेरह रन सत्रह रन, बट ये अच्छी बल्लेबाजी भी कर लेती है। यशोदा बिष्ट है जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में है, लास्ट मैच में फ्लॉप जरूर गई है, नंबर चार से पाँच पे आती है, पहले बल्लेबाजी आए तो इस खिलाड़ी का ध्यान रखिएगा। इनकी जो है टीम इस पे ही डिपेंड करती है, ये अगर अच्छा खेल गई तो इनकी टीम ज़्यादातर मैचेस में विन की है, तो इनका चलना इंपॉर्टेंट रहेगा। पिछले सीजन तक इनको नंबर सात आठ पे बल्लेबाजी करवाया जाता था, वहाँ पे कुछ कर नहीं पाई थी, बट इस सीजन नंबर चार पाँच पे बहुत अच्छा खेल रही है। आप देखेंगे thirty nine forty one forty seven का नॉक है, जिसमें कि दो नॉट आउट भी है। अश्मिना कर्मचारिया इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेगी, नेशनल लेवल पे खेलती है और अठारहवां और बीसवां या फिर उन्नीसवां ओवर एक ओवर डेथ में देगी, एक सीबीसी के भी ऑप्शन में रहेगी क्योंकि ये बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेती है नंबर पाँच छः पे आके। यासु पांडे खेलती हुई तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, सलीना सलवाल खेलती हुई तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना। विपाशा शाही का जो है चार ओवर के करके चार विकेट का हेड टू हेड मुकाबले में रिकॉर्ड है, बट इनको अभी फिलहाल के लिए जो है गेंदबाजी पूरी नहीं मिल रही है, इस कारण से इग्नोर करना है। खुशी डंगल का हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, इनको भी लेना इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन से चार ओवर कंफर्म है। करिश्मा गुरांग भी ठीक ठाक प्लेयर्स है, दो से तीन ओवर लास्ट के मैचेस में की है, बट ये पूरे चार ओवर कर सकती है और एक आधे ओवर डेथ में भी डाल देती है। संस्कृति फुआल ये भी खिलाड़ी अच्छी है, आपको चार ओवर की गेंदबाजी ये भी देगी, ये खिलाड़ी भी इंपॉर्टेंट बन जाएगी। अब लास्ट मैच में जो बेंच पे प्लेयर्स बैठी हुई थी उनमें मनीषा उपाध्याय है, अस्मिता खारेल है और सबिका यादव। अस्मिता वन डाउन आके कुछ रन बना सकती है। सबिका यादव के अभी तक जो है कुछ एक मैच I think खेली है तो कुछ करने का मौका नहीं मिला है। मनीषा मनीषा उपाध्याय उपाध्याय खेलती है तो इनका ध्यान रखिएगा, लेफ्ट आर्म मीडियम पेस से अच्छा बॉलिंग कर लेती है, एक आध विकेट लेके जा सकती है। बाकी आप इनके फुल स्टेट देख सकते हैं, यानी कि इससे पीछे ये वाले लीग स्टार्ट होने से पहले, अब खैर उतना मतलब नहीं रहता क्योंकि चार चार मैचेस खेल चुकी है, फिर भी आप अगर आप देखना चाहते हैं कि इससे पहले लीग में कौन कौन से प्लेयर्स कैसे फॉर्म में थे तो आप वो चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी इंटरनेशनल कौन कौन प्लेयर खेले हैं, जहाँ पे इंटरनेशनल जो जो प्लेयर्स खेले हैं वहाँ पे टी ट्वेंटी आई कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ दिख जाएगा। जो सिर्फ डोमेस्टिक खेले हैं उनका सिर्फ डी ट्वेंटी लिखा हुआ दिखेगा। तो इस प्रकार से आपको समझना है। बाकी इनके अगेंस्ट वाली टीम जो है लुम्बिनी प्रोविंस, ये भी अपना चार में से दो मैचेस जीत के आ रही है, दो मैचेस हार के आ रही है। बट लुम्बिनी का थोड़ा सा जो है आप देखेंगे इनका इकोनॉमी रेट थोड़ा नीचे है, इस कारण से जो है बागमती जो है इनसे ऊपर रैंक में है। लक्ष्मी चौधरी वैसे ठीक ठाक के लिए विकेट कीपिंग भी करती है और दो मैचेस में फोर्टी टू ट्वेंटी एट, आप इनको भी लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। आसमा मगर सोलह चार पच्चीस, ये खिलाड़ी भी एवरेज के लिए दो मैचेस में सोलह पच्चीस। सरस्वती गरती मगर ये खिलाड़ी देखिए लास्ट मैच में फिफ्टी थ्री का नॉक खेल के आ रही है और हेड टू हेड मुकाबले में भी अट्ठाईस तीस का स्कोर इनके सामने है, इस टीम के सामने। तो ये खिलाड़ी वैसे भी लास्ट मैच में फॉर्म में है और वन डाउन आ रही है, इंपॉर्टेंट रहेगी। बाकी सरस्वती पुन जो कि हेड टू हेड मुकाबले में विकेट कीपिंग करते हुए दिखी थी, बट इस सीजन ये चार नंबर पे आ भी रही है, प्लस दो चार चार ओवर की गेंदबाजी भी कर रही है, इंपॉर्टेंट रहेगी, सीबीसी के भी ऑप्शन में रहने वाली है। चमेली चौधरी है जो कि आपको बैटिंग सेक्शन में दिखेगी, एक आधी ओवर गेंदबाजी प्लस नंबर पाँच पे बल्लेबाजी दे देगी, खेलती है तो ध्यान रखिएगा। सुष्मिता बजगैन खेलती भी है तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। मधु डेसी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, चार ओवर की गेंदबाजी जरूर देगी, लास्ट मैच में एक ओवर डेथ में डाली थी, वैसे डेथ में करती नहीं है। ऑर्थोडॉक्स प्लेयर्स जो कि कृतिका मरासनी है जो कि नेशनल लेवल पे खेलती है नेपाल की टीम से, इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सुष्मिता भूषाल आपको पावर प्ले के अंदर ही एक दो ओवर दिख जाएगा, इनके बाद इनको बॉलिंग दिया नहीं जाता, बट ये खिलाड़ी हेड टू हेड मुकाबले में एक आधे विकेट लेके गई है। शर्मिला रोका मगर हैं जिनको लास्ट दो मैचेस खिलाया गया है, चार चार ओवर की गेंदबाजी भी दी गई है। ध्यान रखिएगा पहले गेंदबाजी आती है तो ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करने आती है, जहाँ पे एक एक विकेट लेके चली जाती है। मनीषा राणा है जो कि अच्छी प्लेयर्स है, खेलती है तो ध्यान रखिएगा, बट इनके कभी कभी ओवर कर जाते हैं, ये प्रॉब्लम है। बाकी यहाँ से आप बेंच में इनके प्लेयर देखेंगे, लास्ट मैच में नहीं खेली थी कृतिका अधिकारी जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है। रंजू श्रेष्ठा, कमला जीएम, कमला जीएम आती है तो सीधे आपको एक आधी ओवर डेथ में दे देती है, ये इनकी इंपॉर्टेंस है। और जब जब डेथ में गेंदबाजी की है एक से दो विकेट निकाल के गई है। अब आप यहाँ से लुम्बिनी प्रोविंस के फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे उन सारे प्लेयर्स के स्टेट्स अवेलेबल हैं जो स्क्वाड में शामिल है, यानी कि रिसेंट फॉर्म कौन से प्लेयर इंटरनेशनल लेवल पे खेले हैं, ये चीज़ें अगर आप देखना चाहते हैं।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम चलेंगे अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन में देखिए एल चौधरी भी ओपनिंग है, प्लस के श्रेष्ठा भी ओपनिंग है, और दोनों प्लेयर्स जो है यहाँ पे आपको विकेट कीपिंग भी करते हुए दी जाएगी। तो ये दो में से आपको किसी एक को लेना है या फिर दोनों को लेना है, ये आपका कॉल रहेगा। बट एल चौधरी दो मैचेस में अच्छा खेली है, के श्रेष्ठा जो है अभी तक फॉर्म में नहीं आई है, तो मैं यही देखते हुए एल चौधरी को ले रहा हूँ। दो मैचेस में अच्छी नॉक आई है। बाकी मैं आपको बता दूँ यहाँ से जो एच गुरांग है ये भी ओपनिंग करती है, एस सिलवाल जो है मिडिल ऑर्डर में खेलती है। एच गुरांग वैसे ठीक ठाक एवरेज से प्लेयर है, अभी फिलहाल के लिए इनको नहीं ले पा रहा हूँ, मैं एल चौधरी को ले रहा हूँ। बट काजल श्रेष्ठा भी एक अच्छी प्लेयर्स है। एस घरती मगर ये खिलाड़ी भी अच्छी है, यहाँ पे हो सकता है मैं फाइनल टीम में काजल श्रेष्ठा भी कर लूँ, यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन है। बाकी यहाँ से बैटिंग सेक्शन से एस घरती मगर जो कि लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी बना के आई है, plus head to head record भी इनका ठीक ठाक है। आसमा मगर ओपनिंग करेगी, एवरेज प्लेयर्स है। यहाँ से वाई बिस्ट, ये प्लेयर बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, लास्ट मैच में भले ही फ्लॉप गए, पहले बल्लेबाजी आती है बीपीडब्ल्यू की, तो वाई बिस्ट इस केस में इंपॉर्टेंट बन सकती है। खिलाड़ी बहुत अच्छी खेलती है मिडिल ऑर्डर में नंबर चार पाँच पे, बट अभी के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ। बाकी यहाँ से एस पाखरे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, एक कर्मचरिया इंपॉर्टेंट है, मधु डीसी इंपॉर्टेंट है, एस पुन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे के गुरांग के जगह आप चाहे तो यहाँ पे वाई बिस्ट, ये ये मेरा भी कॉल हो सकता है लास्ट टाइम, या तो फिर यहाँ पे मैं काजल श्रेष्ठा को लेके जा सकता हूँ। तो के गुरांग वाला कॉल बाद में रहेगा। बाकी के मर्सनी चार ओवर की गेंदबाजी ने, नेपाल टीम से भी खेलती है। बी शाही हेड टू हेड रिकॉर्ड में चार विकेट है, बट अभी पार्ट टाइम गेंदबाजी कर रही है, ज़्यादा गेंदबाजी मिल नहीं रही है, इस कारण से मैं इनको ले नहीं रहा हूँ। एस भूषाल का क्या है, ये पहला तीसरा ओवर डालेगी, इसके बाद बॉलिंग करने आती ही नहीं है। तो आप अगर लेना चाहते हैं, आपको लगता है कि पावर प्ले के अंदर एक आध विकेट चटका सकती है, तभी आप लेंगे। के डंगल मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जो इनका रिकॉर्ड अच्छा है हेड टू हेड मुकाबले में। एस फुयाल जो कि चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, इनका रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ से मैं डेथ ओवर के लिए एस रोक का मगर अगर खेलती है तो मैं इनको लेके जाऊँगा, नहीं तो आप इनके जगह पे आपको सेफ जाना है तो आप क्या कर सकते हैं, एस भूसाल को ले सकते हैं। बी शाही पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, या तो फिर यहाँ से एम उपाध्याय खेलती है, इनको ट्राई कर सकते हैं, और के गुरुंग को भी पहले गेंदबाजी आए तो ले सकते हैं। अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे वाई विस्ट कर रहा हूँ और बॉलिंग सेक्शन से एस रोका मगर को लिया हूँ। और अभी के लिए मेरी जो टीम बनी है कुछ इस प्रकार से बनी है। अब बात कर लें इनमें सीबीसी की, तो मेरी कैप्टनसी एस पखरीन को जाएगी। वॉइस कैप्टनसी के लिए आपके पास एस पुन एक अच्छी ऑप्शन है और एक कर्मचारी अच्छी ऑप्शन है। पहले गेंदबाजी आती है तो मैं एस पुन को दे दूंगा। बाकी के मर्सनी भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है सीबीसी के लिए, ध्यान रखिएगा इनका भी। तो ये कुछ ऑप्शन है, ज़्यादा ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। एस पखरीन, ए कर्मचरिया, एस पुन, के मर्सनी और मधु डीसी, आप इन लोगों को सी बी सी जी एल में ट्राई कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कुछ हेल्प हुई है सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.